अस्सलाम वालेकुम my dear student. हम chapter 5 poem Thank You Lord की कॉम्प्रिहेंशन कर रहे हैं और हम आज उसमें करेंगे जेंडर ऑफ नाउन्स। जेंडर कहते हैं नाउन, आपको पता है कि नेमिंग ऑफ थिंग्स को कहते हैं, और जेंडर के उनकी सेक्स क्या है, वो मेल हैं फीमेल हैं, यानी उनकी सिन्फ क्या है, जिन्स क्या है, वो औरत हैं या आदमी हैं। तो अगर हम जेंडर ऑफ नाउन्स को डिवाइड करें तो उसमें मैस्कुलिन आता है, मैस्कुलिन यानी मर्दाना, फेमिनिन जनाना, और कॉमन जो मर्दाना और जनाना दोनों के लिए इस्तेमाल होते हैं, और न्यूटर जो कि जो बेजान अशिया हैं उनके लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। Masculine refers to the names of boys and men. Masculine जो है वो लड़कों और आदमियों के लिए बोले जाते हैं, जैसे फादर, फादर एक नाउन है जो वालिद को कहते हैं, फिर सन बेटे को कहते हैं, प्रीस्ट पादरी, अंकल चचा ताया या मामू होता है, रूस्टर मुर्गे को कहते हैं, होस्ट मेज़बान, किंग बादशाह को, और हीरो आदमी जो हीरो होता है। तो ये सारे इससे हमें देख के पता चलता है कि ये लड़कों के ना नाउन्स हैं या आदमियों के। इसी तरह feminine refers to the names of girls and women. Feminine nouns जो हैं उससे पता चलता है कि ये लड़कियों और औरतों के लिए हैं, जैसे आंट खाला चची को आंट, मदर अम्मी को, मेडन जो है कंवारी लड़की को, ग्रैंडमा नानी या दादी को, हेन मुर्गी को, गूस बतख, और नन जो है वो नन्स होती हैं क्रिश्चियनिटी में, सिस्टर्स, और नीस भाई की बेटी को नीस कहते हैं। Common refers to the names of both girls and boys, जैसे डॉक्टर, इससे नहीं पता चलता कि डॉक्टर आदमी है या औरत। विजिटर जो दूसरे के घर विजिट करने जाए, कज़न चचाजाद या खालाजाद, रिलेटिव रिश्तेदार, नर्स फ्रेंड दोस्त, मैनेजर और सिंगर। ये ऐसे कॉमन नाउन्स हैं जो बोथ बॉयज़ एंड गर्ल्स के लिए बोले जाते हैं। फिर neuter refers to the names of things and objects. Neuter जो हैं वो चीज़ों के लिए, अशिया के लिए बोले जाते हैं, जैसे eraser, shoes, chocolate, car, desk, bus, book और pants. Write the given nouns in their correct columns. अब आपके सामने आपकी बुक में से एग्जाम्पल्स हैं। अब आपने डिफ्रेंशिएट करना है कि वो मैस्कुलिन है, फेमिनिन है या फिर वो न्यूटर में आते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये है प्रिंस, तो प्रिंस क्या आपको लग रहा है? ये एक मैस्कुलिन है। वेरी गुड। आप कॉपी पेंसिल लेके इनको तीन कॉलम्स बनाएं और अलहदा अलहदा लिखते जाएं। अब आप देखें क्वीन, क्वीन कहते हैं मलका को, आपको इसकी शक्ल से भी लग रहा है कि ये खातून है, तो क्वीन जो है वो फेमिनिन। इसी तरह फ्लावर, तो ये न्यूटर में आएगा क्योंकि ये ना मेल है ना फीमेल। इसी तरह फ़ोन, फ़ोन भी एक गैजेट है जिससे हम बात करते हैं, तो ये भी न्यूटर में आएगा। फिर ब्रदर, तो ब्रदर जो है भाई, ये मेल होता है, तो ये मैस्कुलिन में आएगा। और बुल, बुल कहते हैं बैल को, तो बैल की जो अपोजिट होता है वो काउ होती है, तो बैल बुल जो है वो मैस्कुलिन है। और इसी तरह लॉयनेस, जो शेरनी होती है उसको लॉयनेस कहते हैं, और शेर को लॉयन कहते हैं, तो लॉयनेस जो है वो फेमिनिन है। और इसी तरह एक्ट्रेस, एक्ट्रेस जो है वो भी फेमिनिन है क्योंकि एक्टर जो है इसका मैस्कुलिन होता है। तो क्रेयॉन्स, आप क्रेयॉन्स से लिखते हैं, तो क्रेयॉन्स जो हैं ये न्यूटर में आती हैं। तो अब हमने ये तीन कॉलम आपने बनाए होंगे अपनी कॉपी में, मैस्कुलिन, फेमिनिन और न्यूटर। तो प्रिंस, ब्रदर और बुल मैस्कुलिन है, क्वीन, लॉयनेस और एक्ट्रेस फेमिनिन है, और न्यूटर फ्लावर, फोन और क्रेयॉन्स। तो my dear student, अपनी पढ़ाई के साथ साथ आपने अल्लाह का शुक्र अदा करना नहीं भूलना। और शुक्र अदा करने का बेहतर बेहतरीन तरीका हमने देखा था कि पांच वक्त की नमाज पढ़ें, अल्लाह की किताब तर्जुमे के साथ पढ़ें, अल्लाह से दुआएं मांगें और अल्लाह के अज़कार पढ़ें। Underline the nouns that in the given sentences, then rewrite the sentences changing the gender of the underlined nouns. अब आपके सामने ये क्वेश्चन है बुक में कि आपने सेंटेंसेस के अंदर नाउन्स को अंडरलाइन करना है और फिर उन अंडरलाइन नाउन्स की जेंडर चेंज करना है, ठीक है। तो सबसे पहला सेंटेंस है my niece has a pet cat named Kitty. अब नीस जो है वो भाई की बेटी को कहते हैं, तो ये हमने नीस को जो है वो अंडरलाइन किया और कैट को she cat और ही कैट कहते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो अब इसको चेंज करेंगे, my nephew has a pet cat named Kitty. तो नेफ्यू जो है वो जेंडर हमने चेंज कर दिया, नीस से नेफ्यू, ये भाई के बेटे को नेफ्यू कहते हैं। Next sentence, the waiter is waiting for the order. आप होटल में जाते हैं तो खाना जो आपको सर्व करता है उसको वेटर कहते हैं। The waiter is waiting for the order, वो आपका ऑर्डर लेने के लिए इंतजार कर रहा है। तो हमने वेटर को अंडरलाइन किया और इसको चेंज कर दिया waitress. The waitress is waiting for the order. Waitress जो है वो फेमिनिन Gender noun है।
नेक्स्ट है he is our head master. Head master जो है वो मेल के लिए यूज़ किया जाता है, तो हेड मास्टर जो है वो मैस्कुलिन है और इसको हम चेंज करेंगे बन जाएगा she is our head mistress. Head mistress साहिबा के लिए शी आएगा प्रोनाउन, वहाँ पे हेड मास्टर साहब के लिए ही आया था। नेक्स्ट है tigress is running in the jungle. Tigress, tiger होता है, ये टाइग्रेस जो है वो फेमिनिन है नाउन, तो हमने इसको चेंज कर दिया tiger is running in the jungle. Tiger जो है वो मैस्कुलिन नाउन है। नेक्स्ट है the my aunt will come tomorrow. मेरी आंटी कल तो आएंगी। आंटी खाला और फुफ्फो दोनों के लिए इस्तेमाल होता है, तो ये जो है ये फेमिनिन जेंडर है, इसका हम अगर करेंगे तो ये बन जाएगा my uncle will come tomorrow. तो चचा, फुफ्फा, मामू सब के लिए अंकल यूज होता है। तो उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।